इंदोर के राउजी बाजार थाना श्रेतर में आनाज मशीन के गिरे हुए पट्टे को चढ़ाते समय एक दर्दनाग हाथ से की खबर सामने आई है जिसमें एक यूवक की मशीन की चपीट में आने से मौके पर ही मौत हो गई देड़ साल पहले ही कमपनी में मास्टर कर्मी के रूप में नौकरी पर मृतक कारे रत हुआ था दरसल मामला इंदोर के राउजी बाजार थाना श्रेत रस्तित छावनी आनाज मंडी का है जहां IK Enterprises नामक कमपनी में काम करने के दोरान मशीन का पट्टा चढ़ाते हुए नानक राम निवासी पालदा नाका का रहने वाले 55 वर्ष ये एक व्यक्ति की अचानक से मशीन के पट्टी की चपेट में आने से मौके पर ही मौत हो गई वहीं अन्य करिमचारियों का कहना है कि कई बार बताया जाता है कि मशीन को बंद करके मशीन का पट्टा चढ़ाया जाए बाबजु दिसके मशीन चालू करके पट्टा चढ़ाने के कारण यह दर्दनाख हाथा हुआ है पट्टा जडाया तो वह सुनता है तो यूँ करके वह चालो मसीन करणा नहीं कि इनकी उमर होगी 55-50 साल 55-60 साल इनको करीब साल देड़ साल करें भी मास्टर थे वह भी मास्टर वही है अब मसीन का काम तो वह बोट चड़ाने गए में तो ठाहिं यह यह मैं उपर मेरी कपडा बदल्द में गुंग सफलने कलिए तो यह तो कर मैं जुआ है तो यह निचे पर separate मसीन आजिए को बतन होने पर वाली मसीन जाकर अले नइसनी की बंद कर्दी मसीन ज़ेन थी आंभ तो क्या पत्ता उन दुत बंडकर दी हर्याई है ऑ आप कितने साल से काम करता हैं मेरों को करीब हो गए 17-18 साल हो गए 17-18 साल से यहीं काम करता हूं आज दनांको ठाने पर फॉंस से सोचना मिली थी जिस पर टज्विक एतु जहां पर उपस्तित हुआ जिसमें मर्तक जो है नानक राम पिता भगवान मलगाया उम्र पैंतालीस वर्स निवास से तीन सो ब्यालीस से पावर्ती नवर पालदा नाका का रहने वाला है जो कि यह आ मशीन चलने के दौरा पट्टे की चपेट में आने से मालेक का भी किलियर नहीं हुआ है जाच का विसे हैं सारे बयान लिये जा रहे हैं लोगों के मालेक इस सब्सक्राइब यहां पर उपस्तित नहीं का जो हमाल लोग और जो मुनीन थी उन्होंने बता जा है कि मसीन चलने कि दौरा नहीं पट्टा उतर गया था जिसको चपेट में आजाने से इसकी पहुत है जाच कभी से अभी जाच में लेग रहे हैं और जाच में जैसे-जैसे तत्य सामने आएंगे उसकी अगरें वैदानी कारवाई करेंगे आगे के लिए अभी तो प्रात्मिक ऊच्टाच में इसको हाथ सा बताया रहा है बागी जाच चलेगी जैसा रहे हैं ब्यूरो रिपोर्ट जैसार टाइम्स